प्यारे बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। जितने भी विद्यार्थी 2025 बोर्ड परीक्षा में गृह विज्ञान का पेपर देने वाले हैं, उनके लिए बहुत ही खास वीडियो लेकर के आ चुका हूं। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को ये बताने वाला हूं कि 2025 बोर्ड परीक्षा में गृह विज्ञान की कॉपी कैसे लिखना है। बहुत सारे बच्चे को कमेंट रहता है, दिक्कत रहता है, परेशानी रहता है और कंफ्यूजन में लोग रहते हैं कि सर हमको ये बता दो कि गृह विज्ञान कॉपी कैसे लिखना है, क्या तरीका होता है, क्या तरीका अपनाएंगे कि हमारा एक भी नंबर ना कटेगा और पूरा का पूरा नंबर मिलेगा। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को यही बताने वाला हूँ कि 2025 बोर्ड परीक्षा में गृह विज्ञान कॉपी कैसे लिखना है, कैसे रिप्रेजेंट करना है और कॉपियां लिखते समय कौन-कौन सी गलतियां नहीं करना है, सब कुछ मैं आप सभी को डिटेल में डिस्कस करने वाला हूं। इस टॉपिक को समझने के लिए मैंने आप सभी के लिए यहाँ पे 2024 का एक पुराना पेपर ले रखा है मैंने, और इसी प्रकार का आप सभी का 2025 का गृह विज्ञान का पेपर आने वाला है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ठीक ना। बिल्कुल इसी प्रकार का आएगा, 20 एमसीक्यू आएगा, 20 बहुविकल्पी आएगा, उसके बाद 20 नंबर का आएगा, ठीक ना। और यहाँ पे देखो 50 नंबर के यहाँ पे रहेंगे वर्णनात्मक प्रश्न वाले, जिसको आप सभी को आंसर करना होगा। तो आज की सेशन के माध्यम से मैं आप सभी को यही बताने वाला हूँ कि भैया जो आपका खंड ख होता है, खंड ख वाले सोल्यूशन कैसे करना है, ठीक ना। 20 वाले तो आसानी से कर जाओगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन आज की सेशन के माध्यम से मैं आप सभी को यही बताने वाला हूँ कि खंड ब का यानी खंड ख का सोल्यूशन कैसे करना है, कॉपियां कैसे लिखना है, कैसे इंप्रेशन बनाना है, सब कुछ हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक देखते रहना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पे भी नए होगे तो सब्सक्राइब कर देना। सबसे पहले करना क्या होगा, इसी प्रकार से आप सभी को बोर्ड में कॉपियां मिलने वाली है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ठीक ना। अब करना क्या है, सबसे पहले ब्लू और ब्लैक पेन लेना है, यहाँ पे लिखना है वर्णात्मक प्रश्न, खंड ब लगा सकते हो, ठीक ना। आप यहाँ पे देख सकते हो। इस पूरे पेपर को हल करने के लिए 3 घंटे 15 मिनट का टाइमिंग मिलता है, आप जानते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। 70 नंबर का पूर्णांक रहने वाला है, 20 नंबर में एमसीक्यू रहेंगे और 50 नंबर का ये आपका खंड ब रहने वाला है। तो पूरा जानकारी मिलेगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक ना। आइए समझते हैं, सबसे पहले खंड ब की तरफ मुड़ते हैं, क्या लिखा गया यहाँ पे, क्वेश्चन क्या बोला गया है। सबसे पहले भाई निर्देश को जरूर पढ़ना, ये गलती मत करना कि बिना निर्देश पढ़े हुए आप कॉपी को या पेन को मत हल करना, ठीक ना, या कॉपी पे कुछ मत लिखना। यहाँ पे लिखा गया प्रश्न संख्या 21 से लेकर के 26 अति लघुत्तरीय है। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर 25 शब्द के अंतर्गत देना होगा, ठीक ना। आप यहाँ पे देख सकते हो 21 नंबर क्वेश्चन बोला गया एक अच्छे बजट की दो विशेषताएं लिखिए। ये जो क्वेश्चन है 2 नंबर का क्वेश्चन है और यहाँ पे आप सभी को 25 शब्द के अंदर ही लिखना है, बाहर नहीं जाना है, ठीक ना। दो चार शब्द इधर उधर हो सकते हैं, उसके लिए परेशान मत होना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो अच्छा बजट किसको मानेंगे, ठीक ना, उसकी विशेषता क्या क्या होती है, उसको हम कैसे लिखेंगे, जरा ध्यान समझिएगा। इसमें लिखेंगे प्रश्नोत्तर संख्या 21, इसी प्रकार से लिखना होगा, एकदम बढ़िया सेटिंग लगा करके लिखेंगे। अच्छे बजट की दो विशेषताएं इस प्रकार है, कौन कौन सी। यह अनावश्यक व्यय को कंट्रोल कर देता है, नियंत्रित कर देता है, और प्राथमिकता के आधार पर अधिक से अधिक आवश्यकताओं की पूर्ति भी करता है। तो आप सभी को दो नंबर का है, दो विशेषता लिख दोगे, यहाँ से पूरा नंबर मिल जाएगा, ठीक है। अब चलो अगला हमारा क्वेश्चन ये पूछा गया था कि बचत क्या है, माने सेविंग क्या है। सेविंग के बारे में आपको बताना है भाई, आओ समझते हैं। बचत का परिभाषा लिख दो यहाँ पे, प्रश्नोत्तर संख्या 22, पारिवारिक आय में से परिवार की वर्तमान आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए व्यय करने के उपरांत जो धनराशि बच जाती है, शेष रह जाती है, उसी को हम क्या बोलेंगे, बचत बोलेंगे। इस प्रकार से लिखोगे यहाँ भी दो नंबर मिल जाएगा, ठीक है ना। इसी प्रकार से आप सभी को हल करना भाई, इसी प्रकार से लिखना है, ठीक है। अब देखो बोला गया कि खून कितने प्रकार के होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं सभी को पता है, चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं नाम लिख दोगे, अगर आप विस्तार में जानना, जानना चाहते हो तो खून मेनली आठ प्रकार के भी हो सकते हैं। अच्छा कौन कौन हो सकते हैं जरा ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर देखो बताया जा रहा है कि खून के प्रकार, आमतौर पर खून आठ प्रकार के होते हैं। कौन कौन, A plus A minus, B plus B minus, O plus O minus, A B plus A B minus. इस प्रकार से लिख दोगे पूरा नंबर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है ना। इसी प्रकार से आप सभी को रिप्रेजेंट करना है, पूरा सुंदर अक्षरों में लिखना है, कहीं भी काटा पीटी वगैरह नहीं करना है, ठीक है। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन ये पूछा कि बच्चा कि ध्वनि की तीव्रता के मापन की इकाई क्या होती है। अच्छा ये तो भाई यूनिट पूछ लिया, तो ये तो सिंपल सा बात है भाई, एक लाइन का क्वेश्चन है, फिर भी दो नंबर यहाँ से मिल जाएगा कि ध्वनि की तीव्रता के मापन की इकाई होती है डेसिबल, यानी कि डेसिबल में हम मेजर करते हैं ध्वनि को, ठीक ना। ध्वनि की जो इंटेंसिटी होती है, तीव्रता होती है, हम किसमें मापते हैं, डेसिबल में मापते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से अगला हमारा क्वेश्चन पूछा गया कि कचरा प्रबंधन के लिए सर्वप्रथम क्या उपाय किया जाना चाहिए। तो देख सकते हैं किस प्रकार से आंसर को किया गया है, आप आसानी से देख सकते हो कि कचरा प्रबंधन के लिए सर्वप्रथम कूड़े करकट को घर से बाहर निकालने की समुचित व्यवस्था होनी चाहिए। इस प्रकार से हल करोगे पूरा भाई नंबर मिलेगा, एक भी नंबर ना कटेगा। इसी प्रकार से पूछा गया कि चिकनगुनिया के मुख्य लक्षण बताइए। तो इस रोग में जोड़ों में दर्द रहता है, साथ ही ज्वर रहता है, बुखार रहता है, त्वचा शुष्क हो जाती है, सूख जाती है और प्रायः त्वचा पर लाल चिक-, चिकते पड़ जाते हैं और बच्चों में रोग के संक्रमण से उल्टियां भी होने लगती है। इस प्रकार से इसका भी लक्षण लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पे पूरा देखो इसी प्रकार से आप सभी कॉपी को रिप्रेजेंट करना है, ऐसे ही लिखना है, ठीक ना। ये तो मैंने बता दिया आप सभी का अति लघुत्तरी था, ये देखो लघुत्तरी वाला आ गया सत्ताईस से लेकर इकतीस तक। तो निर्देश पढ़ना है, पचास शब्द में लिखना होगा, चार नंबर का हर एक क्वेश्चन रहने वाला है कि डाक खानों में बचत खाता खोलने से क्या क्या लाभ हो सकते हैं समझाना है। तो कौन कौन से लाभ हो सकते हैं भाई कि कोई भी बालिग व्यक्ति एकल अथवा संयुक्त रूप से अलावा नाम नाबालिग के नाम से भी डाकघर खाता खुलवा सकता है, जिसमें चार परसेंट का ब्याज मिलता है, दस हजार रुपया मुक्त कर सकता है और ठीक ना। इस प्रकार से आप सभी को यहाँ पे लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है।
इसी प्रकार से लिखना है, ठीक ना। इसी प्रकार से जल की आवश्यकता वाले क्वेश्चन पूछा गया कि हमारे जल, हमारे मानव शरीर में जल की क्या उपयोगिता होती है, क्या आवश्यकता होती है, ठीक है। तो देख सकते हो कितना अच्छा तरीका से मैंने आपको बताया कि भाई किस तरीके से कहाँ पे लिखना है, कहीं भी काटा पट्टी नहीं करना है और आराम से प्रश्नोत्तर संख्या लगाना है, सुंदर अक्षरों में लिखना है। बाकी जितना पूछा जाए, जितना क्वेश्चन में क्वेश्चन किया जाए उतना का ही जवाब देना है। ऐसा नहीं कि पढ़े नहीं हो तो एग्जामिनर को भरमाने के लिए, ठीक ना, उसको बेवकूफ़ बनाने के लिए कुछ भी लिख दोगे तो ऐसा नहीं चलेगा, ठीक ना। एग्जामिनर जो होता है सटीक आंसर की तलाश करता है, सटीक आंसर लिखोगे पूरा नंबर मिलेगा, एक भी नंबर आपका नहीं कटने वाला है, ठीक ना। तो प्यारे बच्चों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर देना। बाकी इस क्वेश्चन पेपर का फुल सोल्यूशन चाहिए तो कमेंट कर देना, मैं फुल सोल्यूशन भी अपलोड कर दूंगा, ठीक ना। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।